हाय फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप UTI portal से CSC के थ्रू एक demographic pan card online apply कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब कस्टमर के आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं होता है या कोई कस्टमर है जो माइनर होता है यानी अठारह साल से कम का होता है, तो आप उसका demographic pan card बना सकते हैं। demographic pan card बनाने में कोई भी ओटीपी नहीं जाता है, इसमें आप डॉक्यूमेंट अपलोड करके ईजिली pan card बना सकते हैं। तो आज की इस video में मैं आपको अप्लाई से लेकर डॉक्यूमेंट अपलोड तक की पूरी प्रोसेस बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अपनी video को स्टार्ट करते हैं। तो UTI portal से CSC के थ्रू pan card apply करने के लिए आप गूगल पर सर्च कर लेंगे UTI CSC। इतना सर्च करने के बाद फर्स्ट लिंक जो आएगा इस पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर CSC login पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अपनी आईडी और पासवर्ड डालकर यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है। सक्सेसफुल लॉगिन होने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पर अप्लाई न्यू पैन पर क्लिक करके आपको एप्लीकेशन फॉर न्यू पैन उनचास ए इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसे ओके करेंगे। ओके करने के बाद ऊपर यहाँ पर आपको demographic यानी कि जो फिजिकल मोड है इसे ही सिलेक्ट रहने देना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको एप्लीकेशन टाइप में इंडिविजुअल को सिलेक्ट कर लेना है। इंडिविजुअल सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा whether you are from defence और एनआरआई कैटेगरी, तो इसमें आपको नो सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा आप ई pan card चाहते हैं या फिर फिजिकल और ई pan card दोनों चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ई pan card अगर आप करते हैं सिलेक्ट तो यहाँ पर थोड़ी फीस कम जाती है, लेकिन उसमें आपको जो pan card का पीवीसी वाला कार्ड होता है वो नहीं मिलता है, केवल आपकी जीमेल आईडी पर ही एक pan card भेज दिया जाएगा। वहीं अगर आप दोनों को सेलेक्ट करते हैं तो इसकी फ़ीस थोड़ी ज़्यादा रहती है, लेकिन इसमें आपको दोनों pan card मिलते हैं। तो जैसा भी रहता है आप उसे सिलेक्ट कर लेंगे। I recommend आप बोथ को ही सिलेक्ट करें। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे, हमें एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, इसे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले नेम टाइटल को सिलेक्ट करना है। तो कोई लड़की का करते हैं तो कुमारी सिलेक्ट कर लेंगे, किसी लड़के का या व्यक्ति का करते हैं तो श्री सिलेक्ट करेंगे, किसी मैरिड वुमेन का करते हैं तो एसएमटी यानी कि श्रीमती को सिलेक्ट कर लेंगे। Pan card apply करते समय आपको ध्यान रखना है, लास्ट नेम सबसे पहले भरा जाता है, उसके बाद फर्स्ट नेम भरा जाता है, उसके बाद मिडल नेम। जैसे मेरा नाम है अनुज कुमार शर्मा, पहले भरा जाएगा शर्मा, उसके बाद अनुज, उसके बाद कुमार। तो इस तरीके से नाम रहता है। किसी का नाम जैसे एक वर्ड का ही होता है, जैसे केवल मेरा नाम अनुज है तो लास्ट नेम में ही उनका पूरा नाम आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नाम जो भी फिल करेंगे, pan card में जो भी प्रिंट होकर आएगा वो यहाँ पर शो होगा। आपको किसी अन्य नाम से जाना जाता है तो इसमें आप नो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको आधार के अकॉर्डिंग डेट ऑफ बर्थ भर देनी है। एक बात ध्यान रखें, pan card बनाते समय सभी डिटेल्स को आधार के अकॉर्डिंग ही फिल करें। उसके बाद एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन पूछा जाएगा, इसमें आपको रेजिडेंट सेलेक्ट कर लेना है। रेजिडेंट सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको रेजिडेंट स्टेट सेलेक्ट करना है, जिसमें आपका जो भी राज्य लगता है उसे आप सिलेक्ट कर लेंगे। ऑफिस स्टेट में आपको कुछ भी सिलेक्ट नहीं करना है। अब यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव असेसी का स्टेट पूछा जाएगा, तो इसमें अगर आप अठारह साल से ऊपर के व्यक्ति का pan card apply कर रहे हैं तो कुछ सिलेक्ट नहीं करना है। अठारह साल से नीचे के व्यक्ति का pan card apply कर रहे हैं तो उसके साथ उसके फादर या मदर का आधार कार्ड लगाना कंपलसरी है, तो ऐसे में उनके आधार में जो भी स्टेट होता है उसे यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे।
सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है एप्लीकेंट का। जैसे टैप प्रेस करेंगे तो अगेन से आपको आधार नंबर डालना है और आधार के अकॉर्डिंग जो भी नाम होता है वो पूरा नाम यहाँ पर दर्ज करेंगे। नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आपसे आइडेंटिटी टाइप, एड्रेस टाइप और डीओबी टाइप पूछा जाएगा। तीनों में ही आपको आधार कार्ड सिलेक्ट करना है जो कि फर्स्ट नंबर पर ही देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। टोटल फीस एक सौ सात रुपये होती है, जिसमें आपके वॉलेट से सत्तानवे रुपये छियासठ पैसे काटे जाते हैं। यहाँ पर CSC का पासवर्ड डाल के वैलिडेट करेंगे, CSC वॉलेट पिन को दर्ज करेंगे और आप, आपका पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो जाएगा। पेमेंट होने के बाद कुछ देर यहाँ पर सर्चिंग चलती है। अगर यहाँ पर कुछ एरर होता है या फिर आपका फॉर्म भरते समय कहीं पे भी कोई एरर आता है तो आपको दोबारा से ही इस होम वेबसाइट को ओपन कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अप्लाई न्यू पैन पर क्लिक करके पेंडिंग पैन एप्लीकेशन इस पर क्लिक करना है। तो जो भी आपके पैन एप्लीकेशन पेंडिंग होंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे और आप एडिट पर क्लिक करके जहाँ से अपने फॉर्म को छोड़ा था वहीं से कंटिन्यू कर सकते हैं। तो हमने जैसे एडिट पर क्लिक किया तो हमारा यहाँ पर पेमेंट पहले ही हो चुका है। अब डायरेक्टली हमारा कॉन्टैक्ट एंड पेरेंट डिटेल्स का कॉलम ओपन हो गया है। अब हमें सबसे पहले टेलीफोन आईएसडी कोड में इंडिया को ही सिलेक्ट रहने देना है। एरिया और एसटीडी कोड में कुछ भी नहीं भरेंगे। और यहाँ पर टेलीफोन और मोबाइल नंबर में यहाँ पर आपको मोबाइल को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर दर्ज कर देना है। नीचे यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी दर्ज करनी है। ईमेल आईडी ध्यान से दर्ज करें कि जो भी आपका ई pan card भेजा जाएगा सात से आठ दिन में वो आपकी ईमेल आईडी पर ही भेजा जाएगा। तो यहाँ पर ईमेल आईडी को दर्ज करेंगे। नीचे आपको अपने पेरेंट्स की डिटेल देनी होगी। तो सबसे पहले आपको फादर नेम भरना है। नाम भरने की प्रोसेस सेम रहेगी, लास्ट नेम, फर्स्ट नेम, उसके बाद मिडिल नेम। एक बात यहाँ पर ध्यान रखें, pan card में हमेशा फादर नेम ही आता है, चाहे कोई मैरिड वुमेन है, अनमैरिड वुमेन है, एक्स वाई जेड कोई भी रहता है, pan card में हमेशा पिता का नाम ही रहता है। कभी भी आप गलती से इसमें हस्बैंड का नाम ना डालें। तो यहाँ पर फादर नेम दर्ज करेंगे, नीचे मदर नेम दर्ज करेंगे। Pan card पर किसका नाम प्रिंट होकर आए इसमें आपको फादर नेम ही सिलेक्ट रहने देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पर अपना एड्रेस फिल करना है। तो यहाँ पर फ्लैट, डोर और ब्लॉक नंबर पूछा जाएगा। तो इसमें अगर हाउस नंबर होता है तो दर्ज कर देंगे, अदरवाइज इसमें आपको जीरो वन फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका विलेज या फिर मोहल्ला जो भी लगता है वो फिल कर देंगे। इसमें आपको अपना पोस्ट ऑफिस फिल कर देना है। जो भी आपका सब डिवीजन यानी जो भी आपकी तहसील लगती है वो इसमें फिल कर देंगे। अपने डिस्ट्रिक्ट को लिस्ट में से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद पिन कोड दर्ज कर देंगे। नीचे इनकम डिटेल्स पूछी जाएगी। तो आप किसी माइनर का अप्लाई कर रहे हैं या किसी फीमेल का अप्लाई कर रहे हैं जो कोई पैसा नहीं कमाते हैं तो ऐसे में नो इनकम सिलेक्ट करेंगे। वहीं अगर आप किसी पुरुष का अप्लाई करते हैं तो उसमें इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज डाल सकते हैं, या फिर कोई सैलरी पर्सन है या हाउस प्रॉपर्टी से कमाई करता है यानी किराया वगैरह से, तो वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मेनली केसेस में ये नो इनकम या इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज ही रहता है। बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। आपका जो एओ कोड है ऑटोमेटिकली आपके एड्रेस के अकॉर्डिंग डिडक्ट कर लिया जाएगा। आपको नीचे लास्ट में आ जाना है। अब यहाँ पर जो मैंने आपको रिप्रेजेंटेटिव असेसी का स्टेट सेलेक्ट करने का बताया था फर्स्ट स्टेप में ही, तो अगर आप माइनर का किसी का अप्लाई कर रहे हैं जो अठारह साल से कम का होता है तो वहाँ पर जो आपने स्टेट सेलेक्ट किया था उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको एड्रेस फिल करना है रिप्रेजेंटेटिव असेसी का।
अब हमारा पूरा फॉर्म फिल हो चुका है। नीचे यहाँ पर आपको हिमसेल्फ हर सेल्फ को सिलेक्ट करना है, एप्लीकेंट का नाम आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन प्लेस पूछा जाएगा, इसमें आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम दर्ज करेंगे। नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। हमने आधार सिलेक्ट किया था सभी प्रूफ्स में, तो वो यहाँ पर आ जाएंगे। अब हमें सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर जैसे ही क्लिक करेंगे हमारा एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। आपको प्रिंट पर क्लिक करना है। अगर आपका प्रिंट पर वो ओपन नहीं होता, बार बार प्रिंट पर क्लिक करने के बाद जो आपका पॉपअप रीडायरेक्ट है वो ऑफ है, तो यहाँ पर आप साइट सेटिंग में जाकर, क्रोम की साइट सेटिंग में जाकर पॉपअप रीडायरेक्ट को अलाउ करेंगे तो आपकी रिसिप्ट जो है इस तरीके से आ जाएगी। तो ये रिसिप्ट प्रिंट करनी है, ये तो आपको कस्टमर को देनी है। साथ ही हमें एक फॉर्म भी डाउनलोड करना है, तो यहाँ डाउनलोड फॉर्म पर क्लिक करेंगे। इसे आपको प्रिंट निकालना है। प्रिंट निकालने के बाद यहाँ पर जो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है इसमें एक एक फ़ोटो लगाना है कस्टमर के, एक इस साइड और एक इस साइड, दोनों साइड आपको एक फ़ोटो लगाना है। साथ ही यहाँ पर जो लेफ्ट हैंड साइड वाला फ़ोटो है इसमें आपको क्रॉस सिग्नेचर कराने हैं, यानी आधे फ़ोटो पे सिग्नेचर होने चाहिए, आधे होने चाहिए आपके पेज पर। साथ ही यहाँ पर आपको ये एक बॉक्स दिखाई दे रहा है, इसमें सिग्नेचर कराने हैं। साथ ही यहाँ पर इस फॉर्म का सेकंड जो पेज है इसमें भी आपको सिग्नेचर कराने हैं। सिग्नेचर या फिर थंब इंप्रेशन जो भी होता है, पढ़े लिखे हैं तो सिग्नेचर करा लेंगे, पढ़े लिखे नहीं हैं तो अंगूठा लगवा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ फॉर्म भरा हुआ। तो कुछ इस तरीके का हमारा फॉर्म रहेगा। इसमें मैंने फ़ोटो लगाया है और यहाँ पर क्रॉस थंब लगवाया है इनका। एक बात इसमें ध्यान रखें, जो भी सिग्नेचर या थंब इंप्रेशन लगवाएं तो फोटो के चेहरे पे ना जाए, ये इस बात का खास ध्यान रखें। तो यहाँ पर आपको एक ये थंब लगवा लेना है, एक इस बॉक्स में लगवा लेना है। सेम तरीके से दूसरे पेज में भी आपको लगवा लेना है। और आप जो आईडी प्रूफ लगा रहे हैं यानी कि आधार, उसमें भी सिग्नेचर या फिर थंब इंप्रेशन लगवा देने हैं। तीनों को आपको स्कैन करके पीडीएफ में चेंज करना है। तो यहाँ पर मैं पीडीएफ 24 सॉफ्टवेयर का यूज़ कर रहा हूँ। इसे चेंज करने के लिए मैंने तीनों को सिलेक्ट करके इसमें ओपन किया, सभी फाइल्स को मर्ज किया और इसे मीडियम फॉर्मेट में सेव कर लिया। सेव करने के बाद हमारा जो डॉक्यूमेंट है एक एमबी से कम का यहाँ पर हो गया है, क्योंकि हमारी जो पीडीएफ है एक एमबी से कम में ही अपलोड होगी। तो यहाँ पर हमें जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं उनका साइज़ आप ध्यान से देख लीजिए। अगर आपके documents का साइज़ सही से नहीं होगा तो आपके डॉक्यूमेंट सही से अपलोड नहीं हो पाएंगे। तो सबसे पहले तो आपको फॉर्म को स्कैन करके इसकी पीडीएफ को बना लेना है, जो कि आपकी एक एमबी से कम में ही होनी चाहिए। हमारी यहाँ पर 620 एमबी की है। अब मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ आपको फ़ोटो और सिग्नेचर को कैसे Resize करना है। तो फ़ोटोशॉप को आप यहाँ पर ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो आपने पहला पेज स्कैन किया था उसे फ़ोटोशॉप में ओपन कर लेंगे और यहाँ पर जो भी आपका फ़ोटो होता है जिस पे आपने सिग्नेचर नहीं कराए इसे सिलेक्ट कर लेंगे और उसे यहाँ पर कॉपी कर लेंगे कंट्रोल सी की मदद से। और यहाँ पर इसका साइज रखेंगे आप 213 बाई 213 और रेजोल्यूशन रखेंगे 300। रखने के बाद हमने जो फ़ोटो कॉपी किया था यहाँ पर पेस्ट करेंगे और अपने पेज के हिसाब से अपने फ़ोटो को एडजस्ट इस तरीक़ा से कर लेंगे कि आपके फ़ोटो ना बाहर रहे ना ज़्यादा अंदर रहे।
और पूरा फ़ोटो प्रॉपर दिखता रहे और ना ही साइड से आपका पेज जो है ब्लैंक रहे। अब हमारा फ़ोटो जो है सक्सेसफुली सेट हो चुका है। अब हम इसे सेव करेंगे। सेव करने के लिए हम यहाँ पर छः रखेंगे। अब यहाँ पर आप फ़ोटो का साइज़ देखेंगे तो हमारे फ़ोटो का साइज़ है बीस के बी। हमें यहाँ पर दो सौ तेरह बाई दो सौ तेरह बाई तीन सौ का तीस के बी से कम का फ़ोटो चाहिए। तो यहाँ पर साइज़ तो जैसा मैंने आपको बताया पेज लेते समय ही आप साइज़ बना लेंगे, लेकिन अगर आपको फ़ोटो के केबी को कम या ज़्यादा करना है तो वो फ़ोटोशॉप में आप सेव करते समय क्वालिटी से करेंगे। तो मैंने यहाँ पर छः क्वालिटी में सेव किया फ़ोटो, तो मेरा बीस के बी का हो गया है। अगर आपका ज़्यादा होता है तो आप पाँच क्वालिटी में या चार क्वालिटी में सेव एज करके दोबारा से फ़ोटो को सेव कर लीजिए। आप पिक्चर मैनेजर से या फिर फ़ोटो के साइज़ को छेड़छाड़ करेंगे तो फ़ोटो अपलोड नहीं हो पाएगा। तो अब हमारा फ़ोटो क्रिएट हो चुका है। अब हमें सिग्नेचर को भी या फिर थंब इंप्रेशन जो भी होता है उसे भी Resize कर लेना है। तो सेम फॉर्म से ही हम अपने सिग्नेचर को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद कंट्रोल सी की मदद से इसे कॉपी करेंगे, नया पेज लेंगे। नया पेज लेते समय हमें यहाँ पर जो साइज़ हमने कॉपी किया वो क्लिप आर्ट में ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो इसमें हम कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे, केवल हमें रेजोल्यूशन चेंज करना है तो वो यहाँ पर कर देंगे 600। फ़ोटो हमने 300 रेजोल्यूशन में किया था और सिग्नेचर करेंगे 600 रेजोल्यूशन में। उसे यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद इसकी ब्राइटनेस या कंट्रास्ट जो भी कम ज़्यादा करना चाहते हैं वो ईजिली कर सकते हैं। करने के बाद आप इसे सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए हम यहाँ पर 12 क्वालिटी का यूज करेंगे क्योंकि हमारे सिग्नेचर जो हैं 60 के बी तक में अपलोड हो सकते हैं। तो हमने यहाँ पर सेव किया तो हमारे सिग्नेचर जो हैं सैंतालीस के बी में आ रहे हैं। अगर आपके 60 के बी से ऊपर जाते हैं तो आप इसकी क्वालिटी 10 या 9 में सेव कर सकते हैं। अब हमारे तीनों documents तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे अपलोड करते हैं। अपलोड करने के लिए आप सेम पोर्टल को ओपन करेंगे, अप्लाई न्यू पैन पर क्लिक करेंगे, अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर देंगे। अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, क्रिएट एंड अपलोड और अपलोड। तो यहाँ पर आपको केवल अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो सबसे पहले हमने जो अपनी पीडीएफ बनाई थी उसे सिलेक्ट करेंगे। पिक्चर में जो हमने फ़ोटो बनाया था उसे सिलेक्ट करेंगे। सिग्नेचर में थंब इंप्रेशन सिग्नेचर जो भी होता है उसे सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद अपलोड पर क्लिक करेंगे। देख सकते हैं documents uploaded for the application and हमारा एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर आ जाएगा, इसे ओके कर देंगे। अब दोबारा से आप अप्लाई न्यू में जाकर अपलोड डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन में जाकर देखेंगे तो कोई भी हमारा वहाँ पर एप्लीकेशन पेंडिंग दिखाई नहीं देगा। तो अब यहाँ पर आपका जो pan card apply करने की प्रोसेस है वो तो यहाँ पर ख़त्म हो चुकी है, लेकिन यहाँ पर जो आपके पास फॉर्म बचता है उसे आपको ध्यान से संभाल कर रखना है, क्योंकि ये जो डॉक्यूमेंट है हमें यूटीआई के क्षेत्रीय कार्यालय में भेजने होते हैं। तो फॉर्म की फ़िलहाल यहाँ पर प्रोसेस ख़त्म हो जाती है। इसके बाद आपने जो फिजिकल मोड में pan card apply किया है इसे कम से कम आठ दिन तो लग ही जाते हैं जीमेल आईडी पर आने के लिए। किसी कस्टमर का अप्लाई करते हैं तो उसे पहले ही कंफर्म कर दीजिए। आपका ई pan card आने में अगर फिजिकल मोड से करवाते हैं तो कम से कम आठ दिन का समय लग सकता है। आपने जो भी ईमेल आईडी डाली है उस पर आपका pan card with in आठ दिन के अंदर पीडीएफ फॉर्मेट में आ जाएगा, जिससे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ मेंशन करके ओपन कर सकते हैं। तो इस video में फिलहाल इतना ही। I hope आपको video में बताई पूरी जानकारी अच्छे से समझ में आ गई होगी और आप सीख गए होंगे कि यूटीआई पोर्टल के थ्रू CSC के माध्यम से pan card physical mode में ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं। Video से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है, pan card से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है या फिर CSC से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होता है, नीचे comment कर सकते हैं। मैं आपके हर एक comment का प्रॉपर आंसर देने की कोशिश करूंगा। इस video में फिलहाल इतना ही। Video पसंद आई video को like करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।